फुल एग्रेशन से लेकर चलते थे अपनी टोली, क्या India जीत जाती अगर कैप्टन होते Virat Kohli?
जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे।
भाई मैं बता थोड़ी रहा हूं, मैं तो पूछ रहा हूं, क्योंकि क्रिकेट के बड़े बड़े दिग्गज बोल रहे हैं ना ये, और ये सुनकर Rohit Sharma बोल रहे हैं।
मैं क्या करूं फिर, जॉब छोड़ दूं?
भाई जिस हिसाब से आपकी फिटनेस है ना रोहित भाई, और फॉर्म भी, आपको छोड़नी पड़ेगी जॉब, वरना लोग हर आईसीसी टूर्नामेंट के बाद स्टेडियम में यही बोलेंगे,
मुझे अपने घर जाना है।
तो भाई कौन है वो दिग्गज जो कह रहे हैं कि कोहली होता तो WTC का गदा हमारे हाथों में होता? आइए देखते हैं। Virat Kohli का नेचर तो भाई आप जानते ही हो, जब तक सामने वाली टीम के हर बंदे के परिवार को अच्छे से जान नहीं लेते ना, उनका मन नहीं भरता। दिल्ली से है ना बेन स्टोक्स, <laughs> लेकिन बस तभी तक जब वो कैप्टन थे। बस जहां वो स्कीम खेली गई ना उन्हें कैप्टनसी से हटाने की, मानो सारा एग्रेशन खत्म हो गया पूरी Team India में।
बात तो सही है। <laughs>
तो मुद्दे पर आते हैं, क्या Virat Kohli कैप्टन होते India के तो WTC जीत जाती क्या Team India? देखो जिस हिसाब से India वालों ने बैटिंग करी है ना, उस हिसाब से बनता तो नहीं है जीतना, लेकिन इंग्लैंड के फॉर्मर कैप्टन ऑयन मॉर्गन ने बोला है कि India को Virat Kohli जैसे ही कैप्टन की जरूरत है टेस्ट में। जब से बेन स्टोक्स इंग्लैंड के कैप्टन बने हैं, इंग्लैंड फुल बैज़बॉल मोड में जा चुका है और 13 में से 11 मैच जीत चुका है। तो India भी Virat Kohli के अंडर ऐसी ही क्रिकेट खेलता और शायद WTC जीत भी जाता।
यही नहीं, अभी और सुनिए।
अपने बॉर्डर पार वाले ब्रदर मिसबा ने भी यही बात बोली है कि Virat Kohli नंबर 1 बैट्समैन है इस जनरेशन के, क्योंकि उसने तीनों फॉर्मेट्स में डोमिनेट करके दिखाया है सभी टीम्स को, स्पेशली टेस्ट क्रिकेट में। तो इस पर बाबर आजम ने बोला,
ओए चलिए ना, बात कर, मेरे को मेरे को जानता नहीं है।
पर भाई मजे की बात तो एक और है, मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो सौरव गांगुली ने कहा है कि बीसीसीआई के सारे मेंबर शॉक में आ गए थे जब विराट ने टेस्ट की कैप्टनसी से रिजाइन किया था। और तो और यह बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड था और सिर्फ Virat Kohli ही ये बता सकते हैं कि कोहली ने यह डिसीजन क्यों लिया। अरे सौरव दादा,
बहुत तेज हो रहा है।
एक महीने पहले अनएक्सपेक्टेडली बीसीसीआई ने कोहली को हटा दिया था एज ओडीआई कैप्टन इस डिसीजन से पहले। और चेतन शर्मा जी की खुफिया वीडियो तो दादा आपने देख ही ली होगी ना, जिसमें वो कह रहे हैं कि दादा को कोहली कभी पसंद नहीं थे।
बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है।
यार देखो, एग्री तो मैं भी करता हूं, मुझे लगता है कोहली बेटर कैप्टन थे फॉर टेस्ट एटलीस्ट, क्योंकि 4 साल तक non stop team India number 1 position पर थी और WTC final अगर उस टाइम पे होता तो शायद जीतती ही India. तो मैं तो भाई कैप्टन कोहली को बड़ा मिस कर रहा हूं। क्या आपको भी लगता है कि कोहली होते कैप्टन तो शायद हम ये WTC की ट्रॉफी जीत जाते? तो कमेंट्स में बताओ यार फटाफट। बाकी क्रिकेट पर भरपूर कंटेंट हम आपके लिए लाता रहेंगे। तब तक मैं हूं prashant kapoor और आप देख रहे हैं Uncut.